आपने विद्युत सेल अवश्य देखे होंगे। इन्हीं सेल का उपयोग करके हम बैटरी चलाते हैं, रेडियो सुनते हैं या फिर खिलौने की कार भी चलाते हैं। इन सारी क्रियाओं के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। यह ऊर्जा सेल से ली जाती है। अब सोचने वाली बात यह है कि सेल को ये ऊर्जा कहाँ से मिलती है। सेल भीतर से रसायनों और संबंधित सामग्री से तैयार होता है। विद्युत सेल अपने भीतर ही संग्रहित रासायनिक ऊर्जा को विद्युत संभावित ऊर्जा में परिवर्तित करता है। विद्युत सेल में भिन्न भिन्न धातुओं के दो प्लेट्स या फिर छड़ें होती हैं जो एक द्रव से भरे पात्र में रखी होती हैं। धातु की प्लेट्स को इलेक्ट्रोड कहा जाता है। ये वे सुचालक होते हैं जिनसे होकर विद्युत अंदर आती है या फिर चली जाती है। धनात्मक इलेक्ट्रोड को कैथोड कहा जाता है और ऋणात्मक इलेक्ट्रोड को एनोड कहा जाता है। वह द्रव जिसका विद्युत का सुचालक होना अनिवार्य होता है, उसे विद्युत अपघट्य कहते हैं। सेल या बैटरियाँ अनेक प्रकार और आकार की होती हैं। इनमें से किसी शक्तिशाली एसिड का उपयोग विद्युत अपघट्य के रूप में करते हैं। आजकल सेल में द्रव की जगह जेली जैसी पेस्ट का इस्तेमाल होता है और इस प्रकार के सेल को ड्राई सेल अर्थात शुष्क सेल कहते हैं। क्या नींबू खाना बनाने के अलावा अन्य किसी काम के लिए उपयुक्त हो सकता है? जैसा कि आप जानते हैं कि नींबू का रस और कुछ नहीं, एक प्रकार का एसिड अर्थात आम्ल होता है। हम इसका उपयोग कर सकते हैं और कार्य करने वाला एक विद्युत सेल बना सकते हैं। हम चार नींबुओं की मदद से एक साधारण सेल का निर्माण कर सकते हैं। इसके लिए हमें कलई चढ़ाई हुई तारें और खुली तांबे की तार की आवश्यकता होगी। हम अधिक बलों वाली तारें लेंगे और उन्हें लपेटकर एक मोटी सी तार बना लेंगे। अब हम गैल्वेनाइज्ड अर्थात कलई चढ़ाई हुई स्टील की तार का और तांबे की तार का पाँच सेंटीमीटर का टुकड़ा लेंगे और उन्हें हमारे आधारभूत सेल में फिट करेंगे। नींबू का रस यहाँ पर विद्युत अपघट्य के रूप में काम करेगा। इस एकल इकाई द्वारा कम मात्रा में ऊर्जा निर्माण होगी। इस कारण हम चार नींबुओं को इस प्रकार एक दूसरे के साथ जोड़ेंगे, जिससे तांबे की तार गैल्वेनाइज्ड तार से जुड़ जाए। रासायनिक प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप इलेक्ट्रॉन्स संपूर्ण पथ या परिपथ में से होकर बहते हैं। क्या हम इन इलेक्ट्रॉन्स को देख सकते हैं? वास्तव में नहीं।
इसके लिए हमें एलईडी की मदद लेनी होगी ताकि इलेक्ट्रॉन्स की मौजूदगी की हम कल्पना कर सकें। चलिए, अब हम पहले और अंतिम छोर को एलईडी से जोड़ते हैं, जो परिपथ के पूर्ण होते ही जल उठता है। आप अधिक नींबुओं का इस्तेमाल करके भी ये कर सकते हैं। साथ ही यह कृति करते समय अपने आसपास के विभिन्न पदार्थों का भी उपयोग करें। सोचिए, क्या ये अन्य फल जैसे सेब, केला या कच्चे आम आदि के साथ भी ऐसे ही कार्य करेगा? मूलतः विद्युत सेल में तांबे की और जस्ते की प्लेटें होती हैं, जो सल्फ्यूरिक अम्ल में डूबी होती हैं। जब इन प्लेटों को सुचालक तारों से जोड़ दिया जाता है, तब रासायनिक प्रक्रिया शुरू हो जाती है। तांबे की प्लेट द्वारा हाइड्रोजन गैस का उत्सर्जन होता है, जो विलयन में अपने इलेक्ट्रॉन्स को खोने के कारण वो धन आवेशित बन जाता है। जस्ते के प्लेट का जस्ता घुल जाता है, जिसके कारण वे उन इलेक्ट्रॉन्स को पीछे छोड़ जाता है जो उसे ऋण आवेशित बनाते हैं। अब इलेक्ट्रॉन्स तारों के ज़रिए जस्ते की प्लेट से तांबे की प्लेट की ओर जाना शुरू हो जाते हैं। इसमें ही विद्युत धारा होती है। ये प्रवाह तब तक शुरू रहता है जब तक या तो जस्ता खत्म न हो जाए या फिर आम्ल समाप्त न हो जाए। डबल ए बैटरी में जस्ते का एनोड अर्थात धनात्मक इलेक्ट्रोड होता है, जो आमतौर से ये बेलननुमा बर्तन के आकार का होता है। इसमें कार्बन कैथोड अर्थात ऋणात्मक इलेक्ट्रोड होता है, जो मध्य में स्थित रॉड अर्थात छड़ के रूप में होता है। विद्युत अपघटित अमोनियम क्लोराइड होता है, जो पेस्ट के रूप में जिंक एनोड के बगल में होता है। डबल ए बैटरी में विद्युत अपघट्य पेस्ट के रूप में होता है, जिसमें बस उतनी ही मात्रा में आर्द्रता रहती है जो विद्युत धारा को बहने हेतु आवश्यक होती है। इसी कारण ये किसी भी स्थिति में बिना गिरे काम कर सकता है, क्योंकि इसमें मुक्त प्रवाहित द्रव नहीं होता है और इसी वजह से ये छोटे उपकरणों के लिए उपयोगी सिद्ध होता है। लेड अम्ल विद्युत सेल वास्तव में लेड अम्ल सेल को हम पुनर्वेशित अर्थात रिचार्जेबल ऊर्जा संग्राहक के रूप में जानते हैं। अधिकतर कार, ट्रक और अन्य वाहनों में इसी प्रकार के सेल का उपयोग होता है। नौकाओं, पनडुब्बियों में भी इस प्रकार की सेल का उपयोग आबाधित ऊर्जा आपूर्ति के लिए अर्थात अनइंटरप्टेबल पावर सप्लाईज यूपीएस के लिए होता है। चलिए अब ये लेड अम्ल बैटरी कैसे होती है इसे समझने की कोशिश करते हैं। 12 वोल्ट की लेड अम्ल बैटरी में 6 लेड अम्ल बिजली उत्पन्न करने वाले सेल श्रेणी क्रम से जुड़े होते हैं और इन सबको एक डिब्बे में रखा जाता है। जब तनु सल्फ्यूरिक अम्ल को अपघट्य के रूप में सेल में डाला जाता है, तब ये बैटरी काम करना शुरू करती है।
आयन सेल के धनात्मक और ऋणात्मक क्षेत्र में एक रेशा बना लेते हैं। इस प्रकार वे कैथोड अर्थात धनात्मक छोर और एनोड अर्थात ऋणात्मक छोर के बीच में एक प्रवाहकीय पथ बना लेते हैं, जिसके कारण इलेक्ट्रॉन्स कैथोड, जिससे बैटरी या सेल का विद्युत विमोचन अर्थात डिस्चार्ज होता है। ये अभिक्रिया प्रतिवर्ती होती है। जब लेड अम्ल बैटरी बाह्य ऊर्जा स्रोत से पुनः आवेशित अर्थात रिचार्ज होती है, जिसमें एनोड और कैथोड पुनः एक बार अपनी मूल स्थिति में लौट आते हैं। लेड एनोड, लेड अम्ल सेल में लेड एनोड को ऋणात्मक इलेक्ट्रोड कहते हैं। इसमें सक्रिय पदार्थ के रूप में स्पंज लेड होता है, जिसके कारण सल्फ्यूरिक अम्ल और इलेक्ट्रोलाइट की अभिक्रिया करने के लिए उपलब्ध सतही क्षेत्र बढ़ जाती है। Lead dioxide cell, lead cathode cell में कैथोड को धनात्मक इलेक्ट्रोड भी कहते हैं। कैथोड पर जो सक्रिय पदार्थ होता है वो है लेड डाइऑक्साइड, जो लेड ऑक्साइड पाउडर से इलेक्ट्रोफॉर्मेड जो ग्रिड अर्थात जाल पर लगी होती है। सारांश, आपने आज भिन्न भिन्न प्रकार से सेल किस प्रकार कार्य करते हैं ये जाना, विभिन्न प्रकार की बैटरियों को समझा और उनके अंतस्थ कार्य पद्धति के बारे में भी इंटरनेट की मदद से जाना।